नमस्कार आप देख रहे हैं विंद्य भारत और आपकी साथ मैं हूँ अजिता रहा पर कैम्प लगाकर सडक सुरक्षा के बारे में लोगों को जानकारी दी जारी है रिवा जुले में आए दिन एक्सिडेंट सामने आ रहे हैं जिसको बचाने के लिए या अभियान चलाया जा रहा है इस अभियान में कई संग्ठनों को भी पुलिस ने आमंत्रित किया है अब पुलिस संग्ठन के माध्यम से सडक सुरक्षा के बारे में घर घर जाकर लोगों को बताएगी हीवा दिले में एक्सिडेंट से होने वाली मृत्यू की संख्या कम करने के लिए हम लोग सभी डेपार्टमेंट्स आप आसम मिलकर टीम की रूप में काम कर रहे हैं और इसमें हम लोगों ने एनभव किया कि हमें पब्लिक पार्टिसिपेशन बड़ी मात्रा में चाहिए जन्ता की भागिदारी बहुत बड़ी आवश्यक्ता है इसको देखते हुए आज ये कारकम रखा गया था इस कारकम में हमने कुछ संगठनों को आमत्रित किया और उन संगठनों को जमने काम दिया है घर परिवार में जाकर मिलना उनको ओवर स्पीडिंग के बारें बताना एक्सिडेंट के दुष्प्रवाव के बारें बताना उन लोगों के अनभव जानने के बाद हम इस कारकम को कैसा रूप दे सकते हैं उस पर काम करना साथ साथ आपको बहुत और बताऊंगा हम लोगों ने दो नए प्रियोग रिवाजलियों में किये हैं एक्सिडेंट्स की रहत कम करने के लिए पहला हमने अपने मुख्यले परना करकर सभी डेपार्टमेंट को साथ में जाकर लगातार सुबह शाम तक ऑन रोड मोके पर जाकर प्रतेक पॉ हमें दोश आ चुके हैं उनको शश्मी की आवश्कता है उनको दवाई की आवश्कता है इन दोनों प्रियासों से हमें लगता है काफी परक पड़ेगा थैंक्यू आपने जैसा कि मैं आपको बताया कि हमने स्लाइश सुरशा समीति की बैठक यहां पर मीटिंग में ना करके अन रोड आयो जित्ती है हम लोग एक चरण में यहां से लेकर हमारे मिरजा पर रोड कवर कर चुके हैं हनुमना तक अगला चरण हमारा अगले हफते प्रतावित है इसमें हम लोग इलावाद रोड तक जाएंगे और जहां जहां पर रास्ते में कट्स हैं तिराये चुराय हैं यहां पर संके तक नहीं है एक्सिडेंट जोन है उन सबको मौके पर देखका समंद्ध वागों से उसको दुरत करने की पहल शुरू करवाएंगे और उसका फॉलोपी लेंगे थैंक